कोरोना की दूसरी लहर में अनाथ हुए बच्चों के लालन पालन से लेकर शिक्षा तक की व्यवस्था को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कई बड़े आदेश दिए हैं। देश की सर्वोच्च अदालत ने कहा कि कोरोना के कारण जिन बच्चों ने अपने माता पिता को खो दिया है, उनके पालन पोषण और पढ़ाई लिखाई सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी सरकारों की है। और कोर्ट ने राज्य सरकारों से ये भी सुनिश्चित करने को कहा कि तमाम अनाथ हुए बच्चों की पढ़ाई बिना रोक टोक के निर्बाध गति से जारी रहे। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि इसके लिए जो बच्चा सरकारी या प्राइवेट स्कूल जहां पर भी पढ़ रहा है, उसकी पढ़ाई वहीं पर जारी रहनी चाहिए। उसने राज्य सरकारों के साथ साथ केंद्र सरकार को भी ऐसे बच्चों को वित्तीय सहायता देने को कहा है। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि अनाथ हुए सभी बच्चों को तुरंत खाना, दवाई और कपड़े मुहैया कराए जाएं। साथ ही जिन बच्चों के गार्जियन उन्हें रखने में सक्षम नहीं हैं, उन बच्चों को अभी बाल कल्याण समिति को सौंपा जाए। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई में पश्चिम बंगाल सरकार को जबरदस्त लताड़ लगाई और कहा कि राज्य सरकार अनाथ हुए बच्चों की जानकारी वेबसाइट पर अपलोड नहीं कर रही है, जो चिंता का विषय है। कोर्ट ने कहा कि राज्य सरकार सर्वोच्च अदालत के आदेश का फैसला नहीं समझ पाने का बहाना बना रही है। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार के प्रतिनिधि से कहा कि सभी राज्यों ने जानकारी मुहैया करा दी है, तो फिर सिर्फ बंगाल को ही कंफ्यूजन क्यों हो रहा है। अदालत ने राज्य से अनाथ बच्चों की जानकारी तुरंत वेबसाइट पर अपडेट करने का आदेश दिया था। आपको बता दें कि राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक देश भर में 30,000 बच्चों के माता पिता की मौत कोरोना महामारी के कारण हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ऐसे बच्चों का पता लगाकर लगातार वेबसाइट अपडेट की जाए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बच्चे अनमोल धरोहर हैं, इसलिए किसी भी कारण से उनका भविष्य खराब नहीं होना चाहिए। अदालत ने केंद्र और राज्य सरकारों को इसके लिए स्पष्ट आदेश दिए हैं। Bureau report, Satya Khabar.
Satya Khabar, सत्य, सटीक, बेबाक।